अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, हिंदी सुगम भारती की छठी कक्षा की पांचवी कविता एक चपाती ये पढ़ेंगे और इसे समझेंगे। प्यारे बच्चों, कविता लिखने वाले को हम कवि कहते हैं और इस कविता के कवि हैं रमेश तेलंग। इनका जन्म 2 जून 1946 को टीकमगढ़, मध्य प्रदेश में हुआ है। इनकी रचनाएं हिंदी के नए बाल गीत, उड़न खटोले, एक चपाती और अन्य बाल कविताएं आदि इनकी रचनाएं हैं। अभी हम जो कविता पढ़ने वाले हैं एक चपाती, इसमें बिल्ली और चपाती के दरमियान जो घटना हुई है उसको मज़ाहिया अंदाज में पेश किया गया है। चलिए फिर पढ़ते हैं एक चपाती। ताती ताती एक चपाती दिखी तवे पर पेट फुलाती, यानी कि एक गर्मा गर्म चपाती तवे पर पेट फुलाती हुई नजर आई। बिल्ली मौसी बोली म्याऊं, भूख लगी मैं तुझको खाऊं। आपको तो पता है बिल्ली मौसी को बहुत ज़ोरों की भूख लगी थी, तो उसने क्या कहा? म्याऊं, भूख लगी है मैं तुझको खाऊंगी। सुनकर उछली दूर चपाती, बोली फिर आंखें मटकाती। बिल्ली की ये बात सुनकर चपाती दूर उछल कर जा बैठी और आंखें मटकाती हुई कहने लगी, देखते हैं क्या कहा चपाती ने। मौसी पहले मक्खन ला, फिर चाहे मुझको खा जा। बिल्ली मौसी ठीक है तो मुझे खा जाना, लेकिन ऐसे ही खाएगी क्या? पहले मक्खन ले आ, फिर चाहे तो मुझको खा लेना। देख चपाती की ठनगन, बिल्ली ले आई मक्खन। यानी कि चपाती की ये ठनगन, ठनगन यानी नखरा, चपाती के ये नखरे देख उसे खाने के लिए बिल्ली मक्खन ले आई। गुर्रा कर फिर बोली म्याऊं, अब तो मैं तुझको खा जाऊं। बिल्ली मौसी गुर्रा के कहने लगी, अब मैं तुझको खा जाऊंगी क्योंकि अब तो मैंने मक्खन भी ला लिया है। सुनकर उछली दूर चपाती, बोली फिर आंखें मटकाती।
ये सुनकर चपाती फिर से दूर उछली और आंखें मटका कर बोली, देखते हैं क्या कहा चपाती ने। हाँ हाँ पहले गुड़ तो ला, फिर चाहे मुझको खा जा। चपाती बोली कि मक्खन तो तू ले आई है बिल्ली मौसी, लेकिन मुझे ऐसे ही रूखा सूखा खाएगी। मक्खन के साथ गुड़ भी ले आ, फिर चाहे तो मुझे खा लेना। बिल्ली चल दी गुड़ लाने, लगी लौट कर झुंझलाने। बिल्ली गुस्से से गुड़ लाने के लिए चली गई और फिर आई तो बहुत ज़्यादा झुंझलाने लगी। म्याऊं म्याऊं म्याऊं, अब मैं खाऊं, अब मैं खाऊं। बिल्ली म्याऊं म्याऊं करने लगी और कहने लगी, अब तो मैंने गुड़ भी ला लिया है, अब मैं तुझे खा जाऊंगी। मन ही मन में गढ़ी चपाती, सोचा अब तो मरी चपाती। मन ही मन में चपाती घबराने लगी और सोचने लगी कि अब तो मैं मरी। चिढ़कर बोली खानकटी, बिल्ली गुस्से में झपटी। चपाती बहुत चिढ़ गई थी और चिढ़कर बिल्ली से क्या कहा, खानकटी। इस वजह से बिल्ली गुस्से से उस पर झपटा मारने लगी। कमरे में आते ही माँ के बिल्ली भागी दुम दबा के। कमरे में जैसे ही माँ आई, बिल्ली दुम दबाकर वहाँ से भाग गई। आँख खोल चपाती मुस्काई, माँ ने उसकी जान बचाई। यानी कि जैसे ही चपाती ने ये मंजर देखा कि माँ के आते ही बिल्ली भाग गई है, तो ये देख चपाती ने आंखें खोली और मुस्काई, क्योंकि आज माँ ने उसकी जान बचाई। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से हमने ये मज़ाहिया और दिलचस्प नज़्म को पढ़ा है और समझा है।